हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आपको मैं इस जेपीएससी परीक्षा जो मुख्य परीक्षा होने वाली है उसके बारे में जो अपडेट्स न्यूज़पेपर में या सोशल मीडिया में है उसके अपडेट कराऊँगा। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल का आइकन बटन दबाना ना भूले। तो क्या हेडलाइंस देख सकते हैं आप, जेपीएससी परीक्षा रद्द करने का आग्रह, पोस्टर बैनर के साथ 400 विद्यार्थी पहुँचे राजभवन, राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से मिले जेपीएससी अभ्यर्थी। तो आप फोटो भी देख रहे होंगे। तो क्या है पूरा मामला, इसको देखते हैं। तो छठी जेपीएससी मुख्य परीक्षा के अभ्यर्थियों ने गुरुवार को राज्यपाल से मुलाकात कर परीक्षा रद्द करने का आग्रह किया है। राज्यपाल अभ्यर्थियों की समस्याओं को गंभीरता से सुनी। उन्होंने इस मुद्दे पर मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव और जेपीएससी के अधिकारियों से बात करने का आश्वासन दिया। करीब 400 की संख्या में छात्र शाम चार तीस बजे राजभवन पहुँचे। सभी के हाथों में बैनर व पोस्टर थे। परीक्षा में अनियमितताओं का आरोप लगाते हुए इसे रद्द करने की मांग कर रहे थे। छात्र शशि पन्ना ने बताया कि राज्यपाल ने उनकी समस्या को सही बताया। उन्होंने बताया कि परीक्षा का आयोजन त्रुटि को दूर करने के बाद हो। छठी जेपीएससी परीक्षा में शामिल आयोग के पंद्रह सहायक कर रहे हैं काम। तो अभ्यर्थी अनिल पन्ना ने बताया कि छठी जेपीएससी में आयोग के पंद्रह सहायक परीक्षा देने वाले हैं। इसके बाद भी पूर्व सचिव ने इन सभी को परीक्षा से संबंधित आवेदनों व प्रमाण पत्रों की स्क्रूटनी का जिम्मा दिया। इन लोगों ने अपने फॉर्म की भी स्क्रूटनी की जो नियम विरुद्ध है। इन सभी पर कार्रवाई होनी चाहिए। कुल पचपन सहायकों को इसके लिए चयन अगस्त है जो कि 2018 को किया गया था। छात्रों ने इन सहायकों की लिस्ट भी है जो कि राज्यपाल को सौंपी है, वो लिस्ट भी आपको फेसबुक पर मिल जाएगा। तो साथ ही अन्य अनियमितताओं से संबंधित है जो कि कागजात सौंपे हैं। तो पहले क्या मामला हुआ था, शिव शंकर उरांव के आवास पर डटे रहे छात्र। छठी जेपीएससी मुख्य परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर छात्र है जो कि बुधवार रात से ही विधायक शिव शंकर उरांव के घर पर है जो कि धरना दे रहे थे। सुबह से ही अन्य जिले से छात्र लगने जुटने लगे और अपनी मांग सरकार से बात करने का दबाव बनाते रहे। विधायक ने बताया कि इस मुद्दे को लेकर वे बात कर रहे हैं। उन्होंने मुख्यमंत्री से इस संबंध में बात करने का आश्वासन किया। छात्र है जो कि वेद प्रकाश ने बताया कि बुधवार बताया कि विधायक ने उनकी बातों को है जो कि गंभीरता से है जो कि सुने हैं, उनका साथ देने का भी आश्वासन दिया है। इससे पहले छात्रों ने कांके विधायक जीतू रामचरण से, लेकिन उन्हें निराशा हाथ लगी।
और अभ्यर्थियों का क्या क्या दलील है उसके बारे में जानेंगे। तो आयोग ने परीक्षा, प्रारंभिक परीक्षा के नियम के विरुद्ध चौंतीस हज़ार अभ्यर्थियों को पास कर दिया। आयोग ने पंद्रह सहायक अभ्यर्थी बन जाँच कर रहे हैं आवेदन। सत्ताईस हज़ार आवेदन के बाद भी चौंतीस हज़ार प्रवेश पत्र निर्गत। मुख्य परीक्षा के लिए पिछले साल के प्रश्न पत्र की सील खोल कर हुई थी प्रिंटिंग। फिर इक्कीस दिन के बजाय दस दिन पहले क्यों जारी हुआ प्रवेश पत्र, ये सब प्रश्न है। तो ये आपको हिंदुस्तान में दिया हुआ है कि इन्होंने जो कि कल का जो प्रोग्राम है वो राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू से इन लोगों ने मिला। उसके बाद है जो कि आज जो प्लान है सोशल मीडिया के अनुसार वो है कि साढ़े सात बजे नीलकंठ जो है वहाँ के मुंडा मंत्री हैं, उनसे जो कि साढ़े सात बजे सवेरे मिलेंगे और उनको विश्वास है कि आज स्थगित हो हो जाएगी, प्रबल संभावना है। तो देखना है कि क्या होता है आगे। और ये जो दिया हुआ जागरण के अनुसार क्या है कि राजनीति का शिकार हो रही है छठी जेपीएससी मुख्य परीक्षा। तो झारखंड लोक सेवा आयोग की छठी सिविल सेवा परीक्षा राजनीति का शिकार हो रही है। 2014-15 में शुरू हुई जेपीएससी की सिविल सेवा परीक्षा लगातार विवादों में रही। परीक्षा को लेकर सदन से लेकर सड़क का विवाद बना हुआ है। परीक्षा को लेकर राजनीतिक दलों का एजेंडा, जिनमें सत्ता पक्ष के कुछ ही कुछ विधायक हैं, समझ से परे है। पिछले साल बजट सत्र में इस परीक्षा के जिन मुद्दों को लेकर विधानसभा में हंगामा हुआ, उन्हीं मुद्दों को लेकर एक बार फिर विधानसभा गर्म है। विधायकों के दबाव के ठीक एक साल पहले उनतीस जनवरी 2018 को में शुरू होने वाली मुख्य परीक्षा सरकार को स्थगित करनी पड़ी थी। एक साल बाद फिर 28 जनवरी से शुरू होने वाली मुख्य परीक्षा स्थगित करने की मांग जोर पकड़ ली। पिछले साल जेपीएससी की पीटी में आरक्षण नहीं देने से बड़ी संख्या में अभ्यर्थियों को अधिक अंक लाने के बावजूद सफल नहीं होने का मामला उठा था। रिजल्ट के विरोध के बाद राज्य सरकार ने न्यूनतम कट ऑफ मार्क्स तय करके अधिक से अधिक पास कराया। न्यूनतम कट ऑफ मार्क्स तय होने के बाद पीटी में सफल अभ्यर्थियों की संख्या चौदह हज़ार से बढ़कर चौंतीस हज़ार हो गई। विवादों के कारण ही जेपीएससी को पीटी को तीन तीन बार संशोधित रिजल्ट जारी करना पड़ा। यह परीक्षा पूरी नहीं होने से हजारों युवा प्रभावित हो रहे हैं। वहीं सातवीं सिविल सेवा परीक्षा भी शुरू नहीं हो पा रही है। एक चीज़ तो तय है कि जेपीएससी और के जो रिजल्ट देने की प्रक्रिया है ख़राब है, उसी कारण सातवीं भी नहीं आ रही है। बहुत सारे लोग जो कि फॉर्म जेपीएससी में फॉर्म भरना चाहते हैं, लेकिन ये परीक्षा पूरी ही नहीं, उसके कारण सातवीं जेपीएससी भी नहीं निकल रही है। और ये जो बावरी कमेटी है उसके बारे में मैं बताता हूँ कि क्या है। तो विधानसभा में बावरी कमेटी के रिपोर्ट का मामला फिर गरमाया। कमेटी ने रिपोर्ट में क्या कहा, तो जेपीएससी ने सरकार के दिशा निर्देश के बिना पीटी में समाप्त किया था आरक्षण।
तो राज्य सरकार के निर्देश पर मंत्री अमर बाउरी की अध्यक्षता में बनी उच्च स्तरीय कमेटी ने झारखंड लोक सेवा आयोग को लेकर अपनी रिपोर्ट दी थी। बाउरी कमेटी की रिपोर्ट को लेकर मामला एक बार फिर गरमाया है। बजट सत्र में बाउरी कमेटी की रिपोर्ट सार्वजनिक करने की मांग की जा रही है। बाउरी कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में जेपीएससी के बाबत कहा है कि पहले से लेकर चौथी जेपीएससी में प्रारंभिक परीक्षा में पीटी का आरक्षण का लाभ मिल रहा था। पांचवी जेपीएससी परीक्षा में पीटी के चरण में आरक्षण का प्रावधान खत्म कर दिया। राज्य सरकार ने इस संबंध में कोई दिशा निर्देश जेपीएससी को नहीं दिया था। ऐसे में जेपीएससी ने पीटी का में आरक्षण का प्रावधान कैसे खत्म कर दिया? कमेटी ने इस प्रावधान को समाप्त करने के लिए आयोग को जवाबदेही ठहराते हुए दोषी पदाधिकारी की कार्रवाई की बात कही गई है। कमेटी ने कहा कि जेपीएससी द्वारा आयोजित की जाने वाली विभिन्न प्रतियोगिता परीक्षा में आरक्षण के प्रावधान परीक्षा के किस चरण से प्रभावी किए जाएँगे, इसका स्पष्ट उल्लेख जेपीएससी के plan of examination rule of procedure में नहीं है। जेपीएससी प्राथमिकता के आधार पर यूपीएस, यूपीएससी सहित बिहार, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश आदि राज्य लोक सेवाओं के प्रभावी परीक्षा संचालन की व्यवस्था जिसमें प्रारंभिक परीक्षा में आरक्षण का प्रावधान उसे अंगीकृत करे। राज्य सरकार ने अमर बाउरी की अध्यक्षता बनाई थी कमेटी। उल्लेखनीय है कि राज्य सरकार ने पिछले वर्ष स्थानीय व नियोजन नीति को लेकर मंत्री अमर बाउरी की अध्यक्षता में कमेटी बनाई थी। कमेटी ने पिछले वर्ष अप्रैल में ही राज्य सरकार को अपनी रिपोर्ट दी थी। वर्तमान सत्र में पक्ष विपक्ष के विधायक इसे सार्वजनिक करने की बात कर रहे हैं। विधायकों का कहना है कि छठी जेपीएससी परीक्षा में अनियमितता बरती जा रही है, कई प्रावधानों का पालन नहीं हो रहा। मुख्य परीक्षा स्थगित करने की मांग को लेकर छात्र भी सड़क पर हैं। और क्या मामला, अधिकतम उम्र सीमा है जो कि 45 वर्ष की जाए। कमेटी की बैठक में विधायक राम कुमार पाहन द्वारा यह प्रस्ताव रखा गया कि स्थानीय निवासियों के लिए प्रतियोगिता परीक्षा की अधिकतम उम्र सीमा 45 वर्ष रखा जाए, इससे स्थानीय लोगों को नौकरियों में भागीदारी सुनिश्चित होगी। कमेटी ने अपनी अनुशंसा में कहा, जब तक कि राज्य सरकार के स्तर पर कार्रवाई नहीं हो जाती तब तक जेपीएससी और कर्मचारी आयोग के स्तर पर नियुक्ति संबंधी कार्रवाई स्थगित किया जाए, विज्ञापन प्रकाशन परीक्षा संभव स्थगित की जाए। तो ये मामला है। और क्या है, परीक्षा रोकने के लिए सोशल साइट पर सक्रिय है ग्रुप। तो जेपीएससी परीक्षा को रोकने की मांग को लेकर इन दिनों सोशल साइट पर अभ्यर्थियों का ग्रुप सक्रिय है। परीक्षा रोकने को लेकर आंदोलन कैसे चलाया जाए, आंदोलन को मीडिया में कवरेज कैसे मिले, उसकी भी योजना बनाई जा रही है। एक व्हाट्सएप ग्रुप में चल रही सूचना इन दिनों वायरल हुई है, जिसमें कहा जा रहा है कि मीडिया कवरेज के लिए देह पर मिट्टी का तेल डाल लो, अडवा डेका चौक पर देह में आग लगाने का ड्रामा करो, ऐसे मीडिया कवरेज अपने आप मिलेगा। कन्हैया कुमार को भी आंदोलन से जुड़ने की बात कही जा रही है। सोशल साइट पर जो बातें कही जा रही है उसमें अभ्यर्थी यह मानकर चल रहे हैं कि हंगामा करने से परीक्षा लेने की प्रक्रिया स्थगित हो जाएगी। अभ्यर्थियों का कहना है कि आंदोलन को देखते सरकार उनकी मांग लेगी। जेपीएससी मुख्य परीक्षा 28 जनवरी से प्रस्तावित है। परीक्षा को लेकर संतावन केंद्र बनाए गए हैं। झारखंड लोक सेवा आयोग ने परीक्षा की तैयारी पूरी कर ली है। परीक्षा प्रोग्राम जारी हो गया। परीक्षा में शामिल होने के लिए बच्चों को प्रवेश पत्र डाउनलोड। तो ये जो पूरा विवाद है, आपको दो तीन पेपरों का कटिंग आज का बताया मैंने। तो जैसा कि आप लोग भी समझ रहे हैं कि ये परीक्षा अगर कोर्ट तो आप भी जान रहे हैं, कोर्ट का फैसला अगर आया भी तो तुरंत रद्द होना थोड़ा सा मुश्किल है। वो कहेगा हमें कॉपी नहीं मिला तो तो कोर्ट का लोग चर्चा भी नहीं हो रहा क्योंकि कोर्ट भी इस, इस मामले में ढुलमुल रवैया है। और जहाँ तक बात है ये सोशल साइट का, तो ये सब साइट पर है जो कि होते रहते, क्योंकि लड़कों को जुगाड़ करना है तो निश्चित है विरोध अगर एक आदमी करेगा तो कोई सुनेगा नहीं, तो ये सब तरीके हैं। और जहाँ तक बात है कि क्या ये जो मेन मुद्दा है कि अगर ये परीक्षा हुई तो क्या ये परीक्षा हो पाएगी, और अगर हो गई तो फिर क्या फ़ायदा कि फिर से पुनः देना पड़े। ज़्यादा संभावना यही लग रही है, चाहे कोर्ट में हो या सरकार, क्योंकि ऐसे परीक्षाओं को देने से क्या मतलब। तो क्या क्या है तो देखते हैं। जेपीएससी की लगभग हर परीक्षा विवादों से घिर जाती है। इसका मूल कारण है आयोग की स्पष्टता का अभाव, जिसका एक बड़ा कारण आयोग द्वारा जारी नोटिफिकेशन की शर्तों में बीच में ही बदलाव कर देना या उसे सही तरीके से उसे रूप में न मानना। राज्य सरकार के सर्वश्रेष्ठ पदों पर चयन करने वाली संस्था से ऐसी उम्मीद कभी नहीं हो सकती। खैर, वर्तमान मुद्दों पर बात है जो कि क्या है, तो आयोग पर छात्रों के एक बड़े वर्ग का कई गंभीर आरोप है। आरक्षण की नीति का उचित पालन न किया जाना। दूसरा है, आयोग द्वारा जारी नोटिफिकेशन के विरुद्ध मुख्य परीक्षा के लिए कई गुना रिजल्ट जारी करना, पंद्रह गुना के स्थान पर लगभग एक सौ छः गुना, सत्ताईस हज़ार फॉर्म भरे गए लेकिन एडमिट कार्ड चौंतीस हज़ार का जारी कर दिया गया। चौथा है, कई लोगों ने चयनित भाषा पेपर्स को आयोग द्वारा बदल, जैसे किसी चयनित भाषा खोरठा थी उसमें हिंदी या अन्य भाषा बदल दिया। आयोग में कार्यरत कई कर्मचारियों को स्वयं मुख्य परीक्षा में प्रतिभागी होने के बावजूद आयोग में बने रहना आरोप अत्यंत गंभीर है। अतः आयोग की पारदर्शिता और निष्पक्षता तो जरूर उम्मीद की जानी चाहिए कि इन सारी समस्याओं का समाधान करने करना चाहिए। इसके लिए आयोग को आधिकारिक बयान जारी करना चाहिए। तो पूरा मुद्दा आप भी समझ रहे हैं कि क्या ये जेपीएससी अगर परीक्षा हो भी गई तो क्या पुनः परीक्षा नहीं देनी पड़ेगी। तो संभावना यही है कि अगर परीक्षा हो भी जाती है तो आपको दोबारा परीक्षा देनी पड़ेगी। इतनी सारी विसंगतियाँ आप देख रहे हैं, ये मेन मुद्दे हैं और कोर्ट में भी मामला चल रहा है। तो ऐसे इतने आरोपों के बाद शायद ही कोई परीक्षा, चाहे राज्य सरकार की हो चाहे केंद्र सरकार की हो, कभी चल पाती है, क्योंकि कोर्ट कहीं ना कहीं ऑब्जेक्शन। लेकिन झारखंड एक ऐसा है, कोर्ट भी एकदम सुस्त कदम पर है। आज उम्मीद है कि कुछ आए, लेकिन जैसा दो तीन चार दिनों में जो कोर्ट के रवैया रहा उससे नहीं लगता कि कुछ बहुत बड़ी खबर आएगी कि स्थगित होगी परीक्षा। तो लग रहा हो ही जाएगी, सरकार भी इसमें शांत बैठ गई है। लेकिन इतने बड़े जो विसंगतियाँ के बावजूद तो इससे पता चलता है कि झारखंड में कितनी है जो कि सरकारें और जेपीएससी या हो या जेएसएससी हो कितनी सीरियस है और इतनी विसंगतियों के बावजूद परीक्षा हो जाना ये बहुत बड़ी राज्य के लिए खासकर अच्छी खबर नहीं है। इनको विसंगतियों को कम से कम ठीक है कि रिजल्ट दिया गया, ये भी चलेगा कि आरक्षण नीति का उचित पालन नहीं किया, ये भी पॉइंट चलेगा। दूसरा है कि पंद्रह गुना का ये भी चलेगा, लेकिन ये कहीं से तर्क संगत नहीं है कि मुख्य परीक्षा में सत्ताईस हज़ार ने फॉर्म भराया और आपने चौंतीस हज़ार को एडमिट कार्ड दे दिया। मैं कई ऐसे अभ्यर्थियों को जानता हूँ कि मेंस में फॉर्म में सही, जिनका पहले में गलत नाम थे पीटी में और मेंस में सही उन्होंने भरा, फिर भी ये जो कि गलत नाम ही आया। इससे पता चलता है कि मेंस के कॉपी का इन्होंने स्क्रूटनी सही ढंग से नहीं किया है, जो एक गलत तरीका है। बहुत ही तीसरा पॉइंट जो है एकदम गलत है, चौथा भी गलत है, जिन्होंने चयन किया उसका भाषा आप चेंज कर रहे हैं। तो ये तीन और चार पॉइंट तो बिल्कुल गलत, इतनी ये बहुत भारी विसंगतियाँ हैं, इसी में परीक्षा नहीं होनी चाहिए। लेकिन जैसा हालात लग रहा है परीक्षा हर हाल में हो जाएगी और स्थगित करने की, अगर स्थगित करने का सरकार को भी इच्छा रहती या विरोध बहुत ज़्यादा होता तो दो तीन दिन पहले हो जाती, लेकिन ऐसी उम्मीद कम है थोड़ी सी। तो आप लोग जो परीक्षा दे रहे हैं वो तैयारी करें। और हिंदी का मैं गैस प्रश्न कोशिश करूँगा कि डालूँ आज, कि जिससे आपको सुविधा हो कि ये प्रश्न आ सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा, और मैं जैसे ही कोई जेपीएससी मुख्य परीक्षा से अपडेट आएगा तो मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगा। तो धन्यवाद।